हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, this is Shawez Khan और आप देख रहे हैं fluffy cats. दोस्तों आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है Pregnant Cat Care। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ख्याल रखना है कि आपकी कैट की एज कम से कम 12 मंथ होनी चाहिए। दूसरी बात, आपकी कैट और जिससे आप मेटिंग करवा रहे हैं वो मेल कैट या फीमेल कैट दोनों ही फुली वैक्सीनेटेड होनी चाहिए, ठीक है। अगर ये दोनों क्राइटेरिया आप मीट करते हैं तो आप अपनी कैट की मेटिंग करवा सकते हैं, ठीक है। अगर आप कैट की मेटिंग करवाते हैं उसके बाद की केयर क्या होती है दोस्तों, सबसे पहले आपको जो फूड है वो अच्छा फूड खिलाना है, न्यूट्रिशियस फूड खिलाना है अपनी कैट को। अगर आप, अ, पहले से ही अच्छा फूड खिला रहे हैं, रॉयल कैनिन खिला रहे हैं या फिर कोई अच्छे ब्रांड का फूड खिला रहे हैं तो उसका किटन वर्जन परचेज कर लीजिए, क्योंकि किटन वर्जन में ज़्यादा न्यूट्रिशन होता है, ठीक है। वो आपकी कैट को ज़्यादा रिकमेंड करते हैं, वेट भी यही रिकमेंड करते हैं कि आप अपनी कैट को किटन फूड खिलाएँ जब वो प्रेगनेंसी के टाइम पर है। तो दोस्तों मैं जो रेकमेंड करता हूँ कैट फूड वो करता हूँ एक तो रॉयल कैनाइन का सेकेंड एज किटन, या फिर आप परचेस कर सकते हैं I am का मदर्स एंड किटन, ठीक है। ये दोनों फूड में से आप कोई सा भी फूड परचेस कर सकते हैं, दोनों ही अच्छे फूड हैं। इसके बाद दोस्तों हम सप्लीमेंट की बात करते हैं तो सप्लीमेंट में आपको जो खास ख्याल रखना है वो विरबैक का ऑस्टोपैट ज़रूर देना है। ये कैल्शियम का सप्लीमेंट है। इस टाइम कैट को कैल्शियम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, तो फीमेल कैट को आप कैल्शियम का ये सप्लीमेंट ज़रूर दें। महीने में आप 7 दिन दे सकते हैं। बॉडी वेट के हिसाब से आपको ये सप्लीमेंट देना है। आप पैकेट पे देखेंगे तो उस पर लिखा रहेगा कि किस बॉडी वेट को कितने एमएल आपको देना है, ठीक है। अगर आपको जब भी नहीं समझ आ रहा तो आप अपनी कैट का बॉडी वेट मुझे भेज सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। instagram पे, अ, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, नीचे instagram चैनल का मैं लिंक दे रहा हूँ instagram पेज का, ठीक है। तो आप वहाँ पे मुझे मैसेज कर सकते हैं अगर कुछ आपको समझ नहीं आ रहा है तो, ठीक है। कैल्शियम देना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद दोस्तों दूसरा जो सप्लीमेंट है वो है वियोसिड। वियोसिड भी आपको परचेस करना है। ये बहुत बहुत अच्छा सप्लीमेंट है और Pregnant Cat के लिए बहुत ज़्यादा काम आता है ये सप्लीमेंट। आपकी कैट को स्ट्रॉन्ग बना के रखेगा, डिलीवरी के टाइम पे भी कोई दिक्कत नहीं आएगी और आपकी कैट और किटन्स की इम्यूनिटी भी स्ट्रॉन्ग रखेगा। तो ये सप्लीमेंट भी आपको ज़रूर देना है, ठीक है। एक तो आपको देना है ऑस्टोपेट, ठीक है, और दूसरा देना है आपको वियोसिड, ठीक है। ये दोनों सप्लीमेंट आपको ज़रूरी देने हैं। और आपको फूड जो देना है वो देना है रॉयल कैनिन का सेकेंड एज किटन, या फिर आप आईएम्स दे सकते हैं। रेकमेंड मैं ये करता हूँ, वरना किटन्स फूड और भी सारे आते हैं, लेकिन ये ज़्यादा हाईली रिकमेंडेड हैं, ये अच्छे फूड होते हैं, ठीक है। इससे आपकी कैट की हेल्थ जो है वो स्ट्रांग होती है और आपकी कैट को जो न्यूट्रिशन चाहिए होता है वो सारा उसको मिलता है इन फूड के ज़रिए। और आप होममेड फूड भी अपनी कैट की डाइट में ऐड कर सकते हैं, जैसे कि बॉयल चिकन हो गया, स्टॉक वाला थोड़ा बना के रखें जिसमें थोड़ा पानी भी हो, ठीक है। बॉयल चिकन हो गया, बीफ दे सकते हैं, मिन्स्ड बीफ का ध्यान रखें कि जो भी आप, अ, मीट दे रहे हैं वो बोनलेस हो, ठीक है। ऑर्गन्स ना दें, खाली प्योर मीट दें और उसे बॉईल करके दें, अनकुक्ड अपनी Pregnant Cat को ना दें, ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं और क्या चीज़ें हैं जो हमें ख्याल में रखनी है। दोस्तों, आपको अपनी फ़ीमेल कैट को ऐसा एटमॉस्फेयर देना है जो बिल्कुल मतलब उसको बिल्कुल भी कोई परेशानी ना हो, बिल्कुल भी वो टेंस ना हो। देखिए जैसे ये हमारा सिम्बा लेटा हुआ है, बिल्कुल मज़े में लेटा हुआ है, ठीक है, इसे कोई परेशानी नहीं है। तो इससे क्या होता है कि कैट बहुत ज़्यादा कैट की हेल्थ पे फ़र्क पड़ता है, कैट हेल्दी रहती है, किटन्स डिलीवरी भी इजीली हो जाते हैं, ठीक है। तो आपको मतलब जैसे कोई बाहर के कुत्ते बिल्ली घर में घुस जाते हैं, अगर ऐसी जगह आपका घर है या फिर आप, तो आप अपने डोर क्लोज़ करके रखें, ठीक है। और कैट को बहुत अच्छा एटमॉस्फेयर दें जहां वो टेंशन फ्री रहे और मज़े में उसे कोई टेंशन ना हो, ठीक है। तो दोस्तों दूसरी बात, आपको एक बॉक्स ज़रूर रखना है। बॉक्स का जो साइज़ होगा वो कम से कम इतना बड़ा होना चाहिए और ऊंचाई भी उसकी ध्यान से देख के लीजिएगा, क्योंकि कैट जब आ, <clears throat> उसका टाइम होगा डिलीवरी का तो वो बॉक्स में ही डिलीवरी करेगी। तो आपको एक बॉक्स भी अपनी कैट के लिए रखना है। जब आपकी कैट का डिलीवरी का टाइम नज़दीक होगा तो आप नोटिस करेंगे कि वो उसी बॉक्स में बार-बार जाके बैठ रही है। तो ये बॉक्स भी आपको ज़रूर परचेज़ करना है। कार्डबोर्ड का बॉक्स है, किसी भी आप <clears throat> shop से ले सकते हैं, जो एसी या फ्रिज बेचते हैं उनके पास मिल जाएगा। बस कोशिश ये कीजिएगा क्लीन बॉक्स हो, साफ़ बॉक्स हो, कोई ऐसा ना हो कि गंदा संदा सा तेल में सना हुआ, ठीक है। साफ़ बॉक्स आपको लेना है, उसके अंदर एक साफ़ सा क्लोथ बिछा दीजिएगा और एक जगह उस बॉक्स को रख दीजिएगा और फिर वहाँ से आपको हिलाना नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों उसके बाद आपको क्या करना है, जब आपकी कैट का डिलीवरी का टाइम आएगा तो आप नोटिस करेंगे कि कैट को एक दो दिन पहले डिस्चार्ज होना शुरू हो जाता है। किसी किसी कैट को एक घंटे पहले ही या फिर उसी दिन डिस्चार्ज होना शुरू होता है जिस दिन डिलीवरी होती है। तो आपको इसमें घबराना नहीं है, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ, जो नए लोग हैं जिन्हें नहीं पता तो वो घबरा जाते हैं कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, ठीक है। तो वो डिस्चार्ज हल्का हल्का पीछे मतलब कैट को आता है, तो फिर आपको घबराना नहीं है। ये सिम्टम्स होता है, साइन होते हैं कि आपकी कैट की अब डिलीवरी का टाइम नज़दीक है, बहुत जल्दी किटन्स होने वाले हैं। तो आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है। और आपकी कैट को आपको क्या करना है, बस ख्याल रखना है, आपके अपने कैट के आसपास ही रहना है आपको, कि जिससे कोई कॉम्प्लिकेशंस आए तो आप उसका ख्याल रख सकें। तो दोस्तों डिलीवरी के टाइम पे आपको क्या करना है, आपको कुछ भी लिक्विड फॉर्म में फूड, जैसे जेली फूड आता है, ठीक है, या फिर चिकन स्टॉक हो गया, चिकन बॉइल्ड चिकन हो गया, वो आपकी अपनी कैट के पास रखना है। इससे क्या होता है कि जब डिलीवरी का टाइम होता है तो कैट बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड होती है, थक जाती है, तो उसे फूड की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो आप कुछ लिक्विड फूड रखें, जैसे कि जेली फूड हो गया या फिर चिकन स्टॉक हो गया, जिससे आपकी कैट को इंस्टेंट एनर्जी मिले, उसके पेट में कुछ जाए, ठीक है। आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना जब किटन्स हो जाएंगे, ठीक है। कैट कम से कम एक दो दिन अंदर ही रहती है, जो बॉक्स आप रखेंगे अपने किटन्स को छोड़ के नहीं निकलती है, तो आपको घबराना नहीं है, आपको वहीं पे उसको खाना और पानी देना है। बस ख्याल ये रखें कि किटन्स को कोई नुकसान ना हो, ठीक है। खाना रखें, खाने के बाद जब कैट खा ले तो हाथ के हाथ उसे हटा दें, साफ़ पानी हमेशा रखें, लेकिन कुछ ऐसी जगह रखें कि आपका जो किटन है वो उसमें ना जा पाए, है ना। किटन बहुत छोटे होते हैं, वो अपने मतलब इधर उधर चलते रहते हैं बॉक्स में दूध ढूँढने के चक्कर में, तो कई बार ऐसा होता है कि किटन पानी में गिर जाते हैं। तो आपको ये ख्याल रखना है कि थोड़ी सेफ़ जगह आपको रखना है और कम से कम कम से कम आपको थ्री मंथ तक, जब तक किटन थ्री मंथ के नहीं हो जाते या फिर टू मंथ के नहीं हो जाते, आपको बहुत ख्याल रखना है, खाने से लेके पानी से लेके सब चीज़ का आपको ख्याल रखना है। तो दोस्तों I hope कि आपके सारे क्वेश्चनों के आंसर आपको यहाँ पे मिल गए हैं। अगर आपको कुछ नहीं समझ आता या फिर कुछ परेशानी है या फिर कुछ और पूछना चाहते हैं कैट प्रेगनेंसी से रिलेटेड, तो आप मुझे instagram पे मैसेज कर सकते हैं, मैं इंशाल्लाह ज़रूर रिप्लाई करूँगा। वैसे मैंने वीडियो में सब चीज़ बता दी है, सारे सप्लीमेंट्स भी बता दिए हैं और मैंने आपको फूड भी बता दिया है कि कैसे कौन सा फूड आपको खिलाना है। और दूसरी बात, मैंने बॉक्स के बारे में बता दिया है, बॉक्स रखना बहुत ज़रूरी है Pregnant Cat के लिए, क्योंकि वो उसमें ही डिलीवरी करती है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।